अंबिकापूर से अगली खबर आपको बता रहे हैं अंबिकापूर नगर निगम शेत्र को कंटेन्मेंट जोन घोशित कर एक हफते का लॉकडाउन लगाया गया है जो 28 सितंबर रात 12 बजे तक प्रभावी रहेगा इस से रोज कमाने खाने वालों पर आर्थिक तंगी का खत्रा बढ़ गया है अंबिकापूर में रोजाना काम कर भरन पोशन करने वाले सबजी और फल विक्रिताओं पर लॉकडाउन का असर बढ़ रहा है साथी सबजी और पादन किसानों के माते पर चिंता की लखीने बढ़ गई है शेहर में लॉकडाउन लगने से फल विक्रिताओं को महिंगे दामों में खरीदा हुआ फल सस्ते दामों पर बेचना पड़ रहा है साथी एक हफ़ते बंद के दौरान अपना परवाद चलाना भी मुश्किल हो गया है और कर्ज लेने के स्थिती बन गई है परज लेंगे किससे जादे बंद फाएंगे, उख लेता है यही स्थिमित है, मनलोगों, दंदपन यही है जब यही बंद हो जाएगा, तो कहां सदाएगे मालोल मचेगा, पुरा सड़ेगा उसमें नक्सान जाएगा अपना महाजन भी मानें का नहीं पिषा अपना घर से भड़ना पड़ेगा जो माई जोरी। रहेगा वो अभी कैसे बेच रहे हैं? अभी एक दाप खारदारी वट से नीचे बेच रहे हैं अपनी जैसे की? आज से वी खरीद के सो में डीड़ किलो, सो में दूईयों किलो नी बेच रहे हैं पुरा खारदारी ने डिसमी नीचे